हेलो एबरिबन वेलकम बैक टू सरकारी नोपरिवले बाबा आई एम धनन जय जब आप बॉर्डर और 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 और्गनाइजेशन में एज इस टैनल सेलेक्ट होते हैं तो आगे जॉइनिंग का किस तरीके से प्रोसीजर रहता है अभी 2019 वालों का चल रहा है तो वह भी मैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर रहे हैं जितने भी 2019 वाले 20 वाले और 21 वाली स्ट्रेंट जो त्यारी कर रहे हैं जो फैनल सेलेक्ट होंगे तो इसकी लेबर लगबग 2400 ग्रेट में आपकी हर साल आती है तो यहां पर एक चीज़ बता दो कि हर जगे आपका 2400 में ग्रेट लेकिन यहां पर आपका इस तरीके से जानिंग का प्रोसीज़ रहता है तो यहां 2019 वालों का अभी जॉइनिंग का प्रोसीज़ चल रहा है तो वह मैं आपको क्लियर करके बता दूंगा तो अभी हुआ क्या है कि 2019 के से एक लिश्ट आई है नोटिस के साथ और उस नोटिस म हुँआ है कि आपको पुने में एक सेंटर है जी ऑर इया सेंटर ठीक है डीजी कैस सबसे पहली चीज आपका अट्रिस्टेशन फॉर्म को पूरा फिल करके और उसमें आपका जो पेश नंबर वन है उसको एक ऑफिसर से अट्रिस्ट कराना है उसकी पांच अट्रिस्टेशन की कॉंपी जो है वो आपका आपके पास होनी चाहिए तो यहां पर आपको प्रूफ अगर आपने क्लेम किया है तो वह आपको प्रूफ ऑप मेरिज अगर आपके साधी हो गई है तो उसका अगर आपने क्लेम किया है तो वह आपको अरिजनल फॉर्मेट में लाना है एक्स सर्विसमेन वाले एक्स सर्विसमेन का जो सर्टिफिकेट है वो भी आपको औरिजनल में लाना है फिर आपका अगर आप कहीं पर जॉप कर रहे हैं तो वहां से आपको अनुसी उस टाइम पर डॉक्मेंट वेरिफिकेशन के टाइम भी आपको लानी है फिर इसके बा लाना है क्योंकि वहाँ पर कुछ टेस्ट आपके यहां पर लिखे हुए हैं जैसे सी बीसी हो गया यूरीन आरी एंड एमी हो गया ब्लड गुरूपिंग और आरेश टैपिंग तो उन टेस्ट को कराके वहाँ पर उसका जो रिजर्ट से वो भी आपको पीछे लाना है और यह लिखे है अगर इसेंट के ही होने चाहिए जदा ऑलो थे सारने होने चाहिए अब जब महां पर आप जूरूर्स किया कर दिया जाएगे तो ध्यां से इस चीज़को ध्यान मेरे ने दूसरी तीसरी चीज आपका medical examination आपका होगा तो medical examination वहीं पर ही आपका conduct कराया जाएगा तीसरी चीज कि भाई अगर आप कोई भी अगर document verification में नहीं पहुच पाते हैं या delay होता है तो आपका candidature पूरी तरीके से cancel माना जाएगा दुबारा से आपको chance नहीं दिया जाएगा कोई भी representation आपका accept नहीं किया जाएगा फिर आपका है कि जैसे ही आप इन सारे criteria वह पार कर लोगे उसके बाद डारेक्ट आपको appointment के बाद तुरान training के लिए आपको भीज दिया जाएगा कितने दिन की होगी यह भी कुछ भी clear नहीं है इसके बाद फिर आपका कहा है कि भी हाँ इतनी चीजे जो है वह आपको बॉर्डर और और जेश्मन की जॉइनिंग में आपकी रहती है अब यहां पर मैंने प्रोमोशन का प्रोस्प्ट बता दिया कि स्टार्टिंग में आप तो ओर और देखा जाए तो इसकी पूस्टिंग जो है वापकी अल वर इंडिया रहती है तो इस तरीके से जो जौब है वो ट्रांस्परेबल जौब है हर तीन साल में आपके ट्रांसफर हुआ करते हैं तो में भी आइटिंक इतनी ही इंफॉर्मेशन जो है वो मैंने अभी युट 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 गुटू।